है दोस्तों, EducationWood Mechanical Engineering में आपका स्वागत है। तो आज हमारा फर्स्ट लेक्चर है about introduction of EDM technology. ठीक है, तो EDM बेसिकली क्या होता है? तो EDM मतलब होता है electrical discharge machine, राइट। अगर मैं बात करूं EDM प्रोसेस के बारे में, तो बेसिकली EDM प्रोसेस में क्या होता है, स्पार्क जनरेशन होता है, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज के कारण स्पार्क होता है, राइट, जिसके कारण मटेरियल को रिमूव किया जाता है from the work piece, right. जैसे फॉर एग्जांपल के लिए आपको यहाँ पर दिख रहा है एक ब्लॉक के ऊपर EDM Electrode, या फिर आप बोल सकते हो किसी भी ब्लॉक को मैं क्या कर रहा हूं, इसके ऊपर लगा रहा हूं, जिसके कारण से मटेरियल रिमूव हो रहा है, राइट। ठीक है, तो बेसिकली अगर बोल सकते हैं कि EDM का इस्तेमाल होता है प्रिसाइज मशीनिंग के लिए, जहां पर ट्रेडिशनल मशीनिंग का हम लोग यूज नहीं कर सकते, वहां पर हम लोग EDM machining का इस्तेमाल करते हैं, राइट। क्या ये EDM machining है क्या? नहीं नहीं भाई, ये EDM machining नहीं है, राइट। तो ये EDM machining हो भी नहीं सकती। EDM machining मतलब हम लोग मेटल को रिमूव कर रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग बात कर रहे हैं मेटल रिमूवल मेथड के बारे में, राइट। ठीक है, चलिए, तो why need EDM technology? EDM technology का इस्तेमाल हम लोग क्यों करते हैं या फिर इसका इस्तेमाल क्यों है, ठीक है। देखो बेसिकली जहां पर हम लोग CNC और VMC vertical milling machine का इस्तेमाल हम लोग नहीं कर सकते मेटल को कट करने के लिए, वहां पर हम लोग EDM Technology का इस्तेमाल करेंगे, राइट। देखो जहां पर शार्प एजेस होती हैं मेटल सरफेस के ऊपर, जहां पर शार्प एजेस है जो कि रिक्वायर्ड है, राइट, वो हमको चाहिए, राइट, तो फिर EDM machine का इस्तेमाल करना पड़ता है। जहां पर स्मॉल फीचर्स होते हैं लाइक रिब और गसेट्स, तो वहां पर भी हम लोगों को EDM machine का इस्तेमाल करके ही उसको बनाना पड़ता है, राइट। ठीक है, जहां पर हार्ड मटेरियल होता है, फॉर एग्जांपल अगर मशीनिंग हम लोग किसी हार्ड मटेरियल के ऊपर कर रहे हैं, for example P twenty material या फिर एच इलेवन मटेरियल, तो फिर हम लोगों को EDM machining का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। जहां पर प्रिसाइज डायमेंशन की जरूरत होती है कि भाई डायमेंशन टॉलरेंस में चाहिए और बहुत प्रिसाइज टॉलरेंस में चाहिए, तो फिर वहां पर भी हमको EDM machining का इस्तेमाल करना पड़ेगा, राइट। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं शार्प एजेस। तो यहाँ पर आपको इस ब्लॉक के अंदर शार्प एजेस नजर आ रही है। अगर इस शार्प एजेस को अगर मुझे क्रिएट करना है तो भाई मुझे EDM का इस्तेमाल करना पड़ेगा, तभी ये शार्प एजेस मैं क्रिएट कर पाऊंगा, राइट। ठीक है, तो शार्प एजेस के लिए EDM का इस्तेमाल किया जाता है। सेकेंड है manufacturing, जैसे रिब का अगर मुझे manufacturing करना है, रिब क्रिएट करना है किसी प्लास्टिक के कंपोनेंट में, तो रिब और गसेट्स को बनाने के लिए भी मुझे EDM का इस्तेमाल करना पड़ता है, राइट। हार्ड मेटल, जैसे मैंने बताया कि हार्ड मटेरियल है, कोर और cavity का बेसिकली हार्ड मटेरियल होता है, जैसे पी ट्वेंटी मटेरियल होता है या सी फोर्टी फाइव मटेरियल हो सकता है, तो वहां पर भी हम लोग EDM machining का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ट्रेडिशनल मेथड का इस्तेमाल करोगे तो हमारा टूल टूट सकता है, राइट। तो वहां पर हमको EDM machining का इस्तेमाल करना पड़ता है, राइट। तो अगर किसी मटेरियल की हार्डनेस या एचआरसी अगर 50 टू 60 एचआरसी रहेगी या इससे ज्यादा रहेगी, तो हमको EDM machining का इस्तेमाल करना पड़ेगा, राइट। उसके बाद है मेकिंग प्रिसाइज डायमेंशन। जब प्रिसाइज डायमेंशन बनाना है, जैसे फॉर एग्जांपल ये आपको दिख रहा है, एक ब्लॉक के अंदर एक मेटल को मैं इस तरह से इंसर्ट करा रहा हूँ, इसका मतलब इसका जो मशीनिंग है बहुत ही ज्यादा प्रिसाइज है, राइट, ठीक है, दैट्स वाई वो इस तरह से मूव कर रहा है। अब प्रिसाइज मशीनिंग मतलब क्या हुआ कि भाई मुझे अगर एस सेवन या फिर जी सिक्स क्रिएट करना है या फिर एस सेवन या पी सिक्स क्रिएट करना है, जिसको बोलते हैं स्लाइड फिट या फिर प्रेस फिट अगर मुझे क्रिएट करना है तो मुझे EDM Machining का इस्तेमाल करना पड़ेगा, राइट, ठीक है। Basic principle of EDM machining की बात करते हैं कि भाई बेसिक प्रिंसिपल क्या है। देखो बेसिक प्रिंसिपल में क्या होता है, एक इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज का इस्तेमाल करते हैं between electrode and the work piece, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी को या फिर बोल सकते हो इलेक्ट्रिसिटी को हम लोग फ्लो करवाते हैं, ठीक है, किसके बीच में से, वर्क पीस और Electrode के बीच में से, ठीक है, जो कि डायइलेक्ट्रिक फ्लूइड से क्या होता है, सेपरेट होता है, ठीक है। तो ये एक बेसिक प्रिंसिपल है, इसी को हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे। देखो बेसिकली इसका सेटअप देखेंगे, डायइलेक्ट्रिक फ्लूइड देखेंगे, इसके अंदर इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज देखेंगे, मटेरियल रिमूवल को देखेंगे और फिर उसको फिर से रिपीट करेंगे, राइट। सेटअप देखते हैं, सेटअप किस तरह से रहेगा। इसके अंदर एक टूल रहेगा, ठीक है, जो कि कंडक्टिव मटेरियल का बना रहेगा, ठीक है। उसका शेप या फिर शेप ऐसा ही रहेगा जैसा डिजायर geometry हमको चाहिए, राइट। नीचे का जो शेप रहेगा ना वो वैसे ही रहेगा। उसके बाद एक वर्क पीस का इस्तेमाल करेंगे, जिस वर्क पीस के ऊपर उसको लगाएँगे और जिसके ऊपर हमको geometry चाहिए, राइट, ठीक है। तो बेसिकली ये ऊपर वाला जो हुआ ये कॉपर Electrode हुआ और नीचे वाला हुआ वर्क पीस जिसपे हमको मशीनिंग की रिक्वायरमेंट है, राइट, ठीक है। तो इस तरह से कॉपर Electrode काम करेगा ऑन वर्क पीस, राइट। चलिए अगर मैं सेटअप की बात करूँ तो सेटअप में एक डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड होता है। तो डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड जो होता है यूजुअली डीआयोनाइज्ड वाटर हो सकता है या फिर ऑयल हो सकता है, जो कि बेसिकली Electrode और वर्क पीस को सेपरेट करने का काम करेगा during the operation. Okay okay, उसके बाद इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज, जैसा मैंने आपको बताया कि डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड पहले डालेंगे, राइट, उसके बाद ही फिर इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो करवाएँगे। तो ये डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड हो गया इसके अंदर, राइट, जो कि डीआयोनाइज्ड वाटर हो सकता है या तो ऑयल हो सकता है, ठीक है। अब इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज को इसके ऊपर इंप्लीमेंट करते हैं। देखो फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक वायर है, यहाँ पर सेकंड वायर है, जो कि एक नेगेटिव जो टर्मिनल है वो वर्क पीस से जुड़ा है और पॉजिटिव टर्मिनल जो है वो Electrode से जुड़ा हुआ है, और यहाँ पर एक पावर सप्लाई को मैं ऐड कर देता हूँ। तो बेसिकली यहाँ से पावर सप्लाई होगा जो कि पूरी तरह से इलेक्ट्रिसिटी को फ्लो कराएगा, राइट, ठीक है। मटेरियल रिमूव कब होगा, जब पावर सप्लाई को मैं ऑन करूँगा। पावर सप्लाई जब ऑन होगा तभी मटेरियल रिमूवल स्टार्ट होगा, ठीक है। और इसी तरह से यहाँ से मटेरियल रिमूव होगा, है ना, स्पार्क जनरेट होगा, राइट। और रिपीट डिस्चार्ज, उसको फिर से हम लोग रिपीट करेंगे, उसी प्रोसेस को रिपीट करेंगे, और स्टेप बाय स्टेप मटेरियल है वो रिमूव होगा, ओके। चलिए, तो बेसिकली अगर मैं बात करूँ, EDM is known for its ability to create complex और intricate shape with high precision. अगर कॉम्प्लेक्स geometry है, राइट, कॉम्प्लेक्स geometry को अगर मुझे क्रिएट करना है या फिर कुछ हाई प्रिसीजन डायमेंशन को अगर मुझे क्रिएट करना है तो भी मुझे EDM का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो ये एबिलिटी EDM रखता है, राइट।
ओके, अगर मैं थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में बात करूँ कि भाई हिस्ट्री कहाँ से है इसकी, ठीक है, तो एक रशियन साइंटिस्ट है, उन्होंने सबसे पहले आ, बोल सकते हो कि सबसे पहले इसको बताया कि इलेक्ट्रिकल EDM Machining का इस्तेमाल या इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज का इस्तेमाल मटेरियल रिमूव को करने के लिए किया जा सकता है, राइट, ठीक है। लेकिन पहले ही ये प्रपोज कर चुके थे, जो कि एक इंग्लिश फिजिसिस्ट थे, उन्होंने पहले ही इसको प्रपोज कर दिया था 1770 में, ठीक है, जो कि जोसेफ प्रीस्टले करके एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने इसको पहले से ही बता दिया कि हाँ ऐसा हो सकता है, राइट, ठीक है। I know history boring होता है, लेकिन हाँ थोड़ा सा जानना जरूरी है, राइट, ठीक है। देखो तो EDM Electrode, बात बात करता हूँ EDM Electrode के बारे में हम लोग जानने वाले हैं, वायर कट EDM के बारे में हम लोग जानने वाले हैं, जिसको हम लोग बनाना सीखेंगे, Design करना सीखेंगे किसी भी प्रोफाइल के लिए। चलिए, तो मेरे पास ये वाली एक cavity है, इस cavity में मुझे देखना पड़ेगा कि कौन सा फीचर है जिसके लिए मुझे Electrode क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले कंट्रोल एच करके मैं इसका सेक्शन व्यू काट के देखता हूँ, तो इसके अंदर मुझे दो फीचर नजर आएंगे, सी हियर, ठीक है। यहाँ पर एक फीचर ये नजर आ रहा है और दूसरा फीचर मुझे ये नजर आ रहा है, जिसको बोल सकते हैं रिब, है ना। तो रिब का इस्तेमाल कर रहे हैं उस कंपोनेंट के अंदर for the strength purpose, strength के लिए, राइट। तो यहाँ पर मैं इसका एनालिसिस करके देखता हूँ और इसकी मैं डायमेंशन देखता हूँ कि डायमेंशन इसका कितना है। देखो इसका डायमेंशन कितना है भाई, इसका 1.53 डायमेंशन है। मतलब इसका अगर मैं बात करूं तो ट्रेडिशनल मशीनिंग या VMC और CNC machining का अगर इस्तेमाल करूंगा तो इस पोर्शन को काटना बहुत मुश्किल है, ये इसको काटना बहुत मुश्किल है। तो that's why हमको EDM यहाँ पर लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक Electrode क्रिएट करके आपको बताऊंगा, जो कि जीरो जीरो पे Electrode रहेगा फर्स्ट ऑफ ऑल, और इसके अंदर स्पार्क गैप हम लोग प्रोवाइड अभी नहीं कराएंगे, राइट, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आ, सबसे पहले तो ये वाला जो पोर्शन है ऑफसेट सरफेस लेता हूँ मैं, जीरो जीरो पे लूंगा, सिंगल फेस यहाँ पर सिलेक्ट कर लो, है ना। इसको क्लिक करते हैं भाई, वन टू एंड ये three, okay, like this, and click okay, ठीक है। तो मैंने इस पोर्शन को ऑफसेट ले लिया है और इसको कर देते हैं ओके लाइक this, okay. यहां से इसको क्या करेंगे हम लोग, ये वाले पोर्शन को हम लोग एक्सटेंड कर सकते हैं, सरफेस में जाएंगे हम लोग और इसको हम लोग कर देते हैं एक्सटेंड लाइक this, okay, ठीक है। इस तरह से इसको कर देंगे एक्सटेंड और इसी तरह से इसको भी हम लोग एक्सटेंड कर देते हैं, ठीक है। और इसको मैं कर देता हूँ टेन, तो टेन ज़्यादा हो जाएगा तो ये पूरी तरह से ऑफसेट हो रहा है, तो मैं फाइव कर देता हूँ इसको एंड क्लिक ओके, राइट, ये हो गया, ओके। तो यहाँ से ये वाला मेरे पास जैसा कि प्लेन अवेलेबल है, ये मेरे पास प्लेन अवेलेबल है, ये सीधा है अभी यहाँ से, राइट, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास जो प्लेन है उस प्लेन पे ही मैं स्केच करूंगा अभी, राइट now मैं उस प्लेन पे ही स्केच करने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ से क्लिक करते हैं और ये ऑलरेडी क्या है, नीचे वाला जो पोर्शन है ना वो ड्राफ्ट में है, that's why मैं इस प्लेन के ऊपर इसको स्केच कर रहा हूँ ना, इस प्लेन के ऊपर इस तरह से स्केच करते हैं लाइक दिस, ओके। तो ये जरा एक है वो जीरो, आ, सीधा रहना चाहिए, राइट, ठीक है। तो यहाँ से मैंने क्या करता हूँ, यहाँ से एक स्केच लेते हैं भाई, एक स्केच लेते हैं लाइक दिस, ओके। इसको यहाँ से क्लिक करते हैं और इसको सेंटर से, अगर सेंटर वाला पॉइंट अगर हमको मिलता है तो उसके साथ जोड़ेंगे, नहीं तो नहीं मिलेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। डबल क्लिक करते हैं इसके ऊपर और यहाँ से मैं इसको क्या करता हूँ, कुछ डिस्टेंस दे देता हूँ, from this point to this point इसको मैंने कुछ डिस्टेंस दे दिया लाइक पॉइंट फाइव एंड अगेन, और इसका भी कुछ डिस्टेंस हो जाएगा लाइक पॉइंट फाइव, ठीक है। और यहाँ से इसका जो डायमेंशन है, ये डायमेंशन में पंद्रह कर देता हूँ एंड क्लिक ओके, ठीक है। और इसको क्या करेंगे हम लोग, इस पे से काट देंगे ना, इसको इसके अंदर से काट देंगे। तो यहाँ से मैंने एक काम कर देता हूँ, सरफेस में जाएंगे, आ, यहाँ से मैं स्प्लिट वाला कमांड लूंगा, स्प्लिट कमांड लूंगा और इस पूरी सरफेस को यहाँ से मैं काट दूंगा। तो मैं आपको एक मेथड क्रिएट करके बता रहा हूँ, एक मेथड का हम लोग इस्तेमाल करेंगे ताकि हम लोग इसके लिए एक Electrode को तैयार करें, है ना, राइट। चलो ठीक है, चलो ये क्लिक करके ओके कर देते हैं लाइक दिस, ठीक है। अब ये जो एक्स्ट्रा मटेरियल है इसको यहाँ से हटा देते हैं, इसकी जरूरत हमको अभी बिल्कुल भी नहीं है ना, इसकी जरूरत हमको अभी नहीं है, ठीक है। ये कर दिया लाइक दिस, ठीक है। और इसको क्या कर देते हैं, इसको जब मैंने इस तरह से स्प्लिट किया है, ठीक है, तो स्प्लिट वाली कमांड में हम लोग पीछे फिर से जाएंगे, स्प्लिट वाली कमांड में हम लोग फिर से पीछे जाएंगे और इसको क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा ऊपर एक्सटेंड करेंगे, राइट। चलो इसको ये वाला one and this is the two, है ना, इसको थोड़ा सा ऊपर एक्सटेंड करेंगे एंड क्लिक ओके, ठीक है। ऐसा इसलिए किया क्योंकि स्प्लिट करूंगा तो मुझे दोनों फेस बिल्कुल सही जगह पर मिल जाएंगे लाइक दिस, है ना। तो कंट्रोल, ये देखो इसको हटा देते हैं, ये देखो लाइक दिस, ठीक है। इस स्केच को मैं यहाँ से हटा दूं और ये वाले जो प्लेन दिख रहा है आपको इसको भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ ताकि ये सेंटर में आ जाए, राइट, ठीक है। ये हो गया। अब इस्तेमाल करेंगे हम लोग थ्री डी कर्व का। थ्री डी कर्व में मैंने लाइन ले लूंगा मैं और इस लाइन को, इस पॉइंट को मैं इससे कनेक्ट करता हूँ लाइक दिस, इससे कनेक्ट कर दिया एंड अप्लाई अगेन, इसको भी मैं इससे कनेक्ट करता हूँ and apply and click okay, okay. चलो यहाँ से ले लेते हैं प्लेन, वन मिनट, ठीक है। यहाँ से सरफेस और यहाँ से मैं लेता हूँ bounded plane, okay, apply and again apply, ठीक है। और इसको यहाँ से हाइड कर देते हैं क्योंकि इस कर्व की मुझे अभी रिक्वायरमेंट नहीं है, इस कर्व को मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पर भी मैं बाउंडेड प्लेन का इस्तेमाल करूंगा, बाउंडेड प्लेन एंड क्लिक ओके, ठीक है।
ओके, चलो यहाँ से इस पे मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ पर मैं एक स्केच ले सकता हूँ, राइट। यहाँ पर मैं स्केच ले सकता हूँ। ओके, यहाँ पर मैंने सेंटर से मैं एक स्केच ले लेता हूँ। क्या यहाँ पर सेंटर मुझे नजर आ रहा है क्या? नहीं नजर आ रहा, राइट। तो यहाँ पर मुझे सेंटर दिख रहा है, तो रेफरेंस के लिए मैं एक लाइन ले रहा हूँ ताकि मुझे इसका सेंटर मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ से इसका जो टूल का होल्डर है उसको हम लोग बना लेते हैं ना। तो यहाँ पर मैं टूल का होल्डर क्रिएट कर रहा हूँ अभी राइट नाउ, ठीक है, लाइक दिस। ओके, ठीक है। तो टूल का होल्डर हम लोग बना सकते हैं, लेकिन उससे पहले मैं देख लेता हूँ ये ऊपर है कि नहीं। हाँ बिल्कुल सही, ये ऊपर है। कंट्रोल जेड करते हैं फिर से, और यहाँ पर मैं इसको, ठीक है, इसको मैंने कर दिया जीरो, और यहाँ पर इसको मैं ले लेता हूँ पाँच एम एम, पाँच एम एम ले लेते हैं, ठीक है। तो इसको मैं बोल सकता हूँ मेजरिंग मार्कर। ओके, तो मेजरिंग मार्कर इसको बोल देते हैं, और इसको मैंने कर दिया, आ, चलो इसको कर दिया मैंने ओके, लाइक दिस, ठीक है। ओके, पीछे जाएंगे फिर से, हम लोगों ने स्केच करा था वहां पर जाएंगे। तो यहाँ पर ये जो अभी सरफेस दिख रही है बेसिकली अभी ये सॉलिड नहीं है, तो मैं इसको, इसको क्या कर दूंगा, पहले सॉलिड कर दूंगा like this and click okay, ठीक है। कंट्रोल एच करके इसको देखो, क्या ये सॉलिड है? बिल्कुल सही, ये सॉलिड है, ठीक है। यहाँ से ये हम लोगों ने ब्लॉक लिया है, तो ये मेजरिंग मार्कर हो गया। इसको मैं कलर कर देता हूँ, नहीं अभी कलर करने की जरूरत नहीं, कलर हम लोग थोड़ी देर बाद भी कर सकते हैं, राइट। चलो, और यहाँ से फिर से मैं एक्सट्रूड लूंगा लाइक दिस, एक्सट्रूड लिया मैंने, और यहाँ से इसको ऑफसेट लूंगा और इसको तीन एम एम पर साइड ले सकता हूँ ना, तीन एम एम पर साइड ले सकता हूँ, ठीक है। तो मटेरियल हमको सेव करना है क्योंकि भाई कॉपर मटेरियल का जब हम लोग उसके लिए इस्तेमाल कर रहे हैं दैट्स वाई, ठीक है। पंद्रह एम एम में इसकी हाइट ले लेता हूँ एंड इसको कर देते, कर देते हैं क्लिक, ओके। यहाँ से इसको यूनाइट करेंगे एंड क्लिक, ओके, ठीक है। तो बेसिकली ये वाले फेस के लिए क्या बन गया है, ये एक Electrode बन के तैयार हो गया है। वन मिनट, कंट्रोल जेड अगर मैं करूं, ठीक है, तो ये देखो इसके लिए बेसिकली ये Electrode बना है। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि मैंने इसको कैसा बनाया है, जीरो जीरो पे क्रिएट करा है, ठीक है। चाहो तो इसके फेस को यहाँ पर और बढ़ा सकते हो अभी, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहाँ पर ये जो Electrode आपको दिख रहा है, ये इससे वन मिनट, इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं लाइक दिस, दो एम एम या तीन एम एम इसको इंक्रीज कर देता हूँ एंड क्लिक करके ओके कर देता हूँ। देखो तो बेसिकली ये क्या, ये Electrode क्या करेगा, इस फीचर को बनाने का काम करेगा। ये जो आपको फीचर दिख रहा है, राइट, इस फीचर को बनाने का काम करेगा, ठीक है। ये Electrode, और ये Electrode जो रहेगा ये cavity के फेस से कुछ डिस्टेंस पे रहेगा। अगर आप देखोगे सेक्शन व्यू में, देखो cavity के फेस से कुछ डिस्टेंस पे आपको दिख रहा है, ठीक है। अभी देखो यहाँ से ये डिस्टेंस ये पास में आ रहा है, राइट। तो यहाँ पर हम लोग एक चैम्फर दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं एक चैम्फर प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। ये देखो यहाँ पर एक चैम्फर प्रोवाइड करा देंगे लाइक दिस, ओके, ये तीन एम एम का मैं चैम्फर ले लेता हूँ and click okay like this. Okay, तो यहाँ पर बेसिकली ये जो नीचे वाला पोर्शन दिख रहा है ये है मेजरिंग मार्कर। कंट्रोल जे करके पहले तो मैं पूरे को कलर कर देता हूँ क्योंकि ये मटेरियल जो है वो कॉपर मटेरियल है, ठीक है। तो ये कॉपर मटेरियल है तो मैं इसको कॉपर मटेरियल ले लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये कॉपर मटेरियल हो गया like this. Okay, where is the measuring marker? तो यहाँ पर मैं मेजरिंग मार्कर के लिए फेस को सिलेक्ट करूंगा और ये जो रहेंगे ये मेजरिंग मार्कर, जिससे हम लोग उसके डायमेंशन को आ, बोल सकते हो मशीनिंग मशीन के डायमेंशन को हम लोग वहां पर बताएंगे कि भाई मशीन के मशीन के डायमेंशन किस तरह से जीरो जीरो पे हम लोग लेंगे। ठीक है, ऊपर वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है वो है टूल होल्डर, ठीक है, जहां से जो टूल को होल्ड किया जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर एक बोल्टिंग हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं इसको क्या कर देता हूँ, इसको मैं अभी कलर कर देता हूँ दिखाने के लिए, ताकि आपको समझ में आए कि ये टूल होल्डर वाला पोर्शन है, राइट। इसके ऊपर क्या रहेगा, एक बोल्टिंग रहेगा। चलो, तो बोल्टिंग जो रहेगा वो डिपेंड करता है कि कितने की आप बोल्टिंग लेते हो। तो फॉर एग्जांपल उसके अंदर अवेलेबल है एम एट की बोल्टिंग या फिर एम सिक्स की बोल्टिंग है। चलो, तो एम सिक्स की बोल्टिंग है तो पाँच के डायमीटर का मुझे इसके अंदर मुझे क्या करना पड़ेगा, ड्रिल करना पड़ेगा, राइट। तो पाँच के डायमीटर का मैं इसके अंदर ड्रिल कर देता हूँ, ठीक है, कि एम सिक्स की बोल्टिंग है, है ना। और इसको मैंने नीचे ले जाता हूँ भाई लाइक दिस, ठीक है। तो इसको ले जाऊंगा मैं twelve M M and click subtract and click okay like this, ठीक है। और यहाँ पर चाहो तो आप जो टूल का जो चैम्फर होता है उस चैम्फर को आप दे सकते हो, ठीक है, लाइक दिस, ठीक है, and click okay like this, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से नजर आएगा। अगर सेक्शन व्यू में अगर आप देखोगे तो ये कुछ इस तरह से नजर आने वाला है लाइक दिस, ठीक है। तो ये जो पोर्शन रहेगा पूरा का पूरा, ये जो रहेगा ये कंप्लीट एक टूल रहेगा, या फिर आप बोल सकते हो कि इसको हम लोग बोल सकते हैं टूल ना बोलकर इसको बोल सकते हैं Electrode. ये रहेगा एक Electrode, ठीक है। तो मैं cavity को भी इस साइड पे लेके जाता हूँ, ये कुछ इस तरह से नजर आएगा, ठीक है। स्केच जो रहेगा उनको सभी को हटा देता हूँ मैं, ठीक है। तो इस तरह से इसका Electrode काम करेगा, इस तरह से Electrode काम करेगा। इसको अगर मैं थोड़ा सा ऊपर ले जाऊं तो ये इस तरह से इस, इसका Electrode को हम लोग Design करते हैं, देखो लाइक दिस, ठीक है। और ये अप अप एंड डाउन होगा, ठीक है, कई स्टेप्स में बनेगा, आप बोल सकते हो जितना स्पार्क गैप रहेगा उतने स्पार्क गैप के हिसाब से ही ये बन के तैयार होगा। तो अभी हम लोगों ने इसके लिए टूल को एक Design किया है, या फिर बोल सकते हो कि एक Electrode टूल को Design किया है, राइट, जो कि cavity या फिर Machining के प्रोस्पेक्टिव से जरूरी है, राइट, ठीक है। तो वो चाहो तो इसको सेव कर दीजिए, ओके। चलिए, थैंक यू सो मच। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.